हलो गुड मॉर्निंग वेल्कॉम टू सिवल पॉइंट आज मैं पेंट्स के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे कि आपके एपकमिंग साम्स के लिए थेल्फ होंगे ओको सब्ukेफि में हम पेंट की कॉंस्यू जेके एक कुछ पेकर सिवियंट्स पेंगे के कुछ पेंट की कॉंस्यूुएंट्स होता है तो घुमा है जैंसे पहला कॉस्टिण होता है बेस के बेश के कुछ भी वज को आगर बेश करता क्या है तो बेश जो हो बेस जो है ङste क्वेक्ह फील्म au dest बेशे हैं यह कि यह बाइंडिंग अच्बから आगरट करता है उसका मतलब की एक तम एक होता है transparent जिसके आरपार आप देख सकते हो एक translucent जिसके आरपार आप धुंदला दिखता है एक होता है opaque जिसके आरपार कुछ नहीं दिखता ठीक है तो paint film जो है उसको opaque बनाता है base और it acts as a binding property binding material okay for the paint it reduces the shrinkage cracks in the film on drying ये shrinkage cracks को भी reduce करता है okay it is usually metallic oxide metallic oxide होती है जो भी base होती है जो भी base है metal oxide generally होती है जैसे कि white lead white lead is used for wooden surfaces red lead is used for red lead is used for iron surfaces oxides of iron is used for priming coat of iron surfaces okay titanium white titanium white is used for receiving coat of enamel aluminum powder it is primary coat to the new wood surface new wood work के लिए क्या करते हैं aluminum powder के यूज़ करते हैं लिथो फोन इंटीर वर्क्स ओनली इंटीर में हम इसका यूज़ करते हैं कि नेक्स्ट जो constituent है वो है vehicle जिसे carrier भी कहा जाता है वी कलो करियर के function क्या है it holds the constituent of paints and suspension जो other constituents है paints के उनको suspension में रखता है यह vehicle it provides durability and toughness and waterproofness ठीक है यह durability भी प्रोवाइट करता है toughness भी देता है waterproofness भी देता है और रिजिस्टेंस टू दो वैजरिंग वैजरिंग के लिए रिजिस्टेंस भी vehicle प्रोवाइट करवाता है इसके कुछ types है जैसे कि पहला type linseed oil linseed oil के क्या properties है it is yellowish oil colorless it is yellowish colorless oil obtained from flax seeds flax seeds obtained होता है it contains acid it contains acid which reacts with oxygen and hardness by forming a thin film known as linoxin ठीक है for plastered or metal surface for plastered or metal surface for plastered or metal surface के लिए हम boiled linseed oil का use करते है और wooden work के लिए हम raw linseed oil का use करते हैं और तरह के भी vehicles होते हैं other types के भी vehicles होते हैं जिसमें एक type है poppy oil टंग oil भी है एक और तरह का वीकल है एनिमल वाइल ओके तो चार तरह के आपने वीकल देगे एक linseed oil पॉपी वाइल टंग वाइल और एनिमल वाइल next to constituent वह है आपका solvent solvent जिसे थिनर भी कहा जाता है okay it is used to thin the paint and making the paint workable जैसे की concrete होता है concrete को वरकेवल करने के लिए हम क्या करते हैं कि उसमें पानी मिला देते हैं बट वह एक्चुली वह बरकेवल तो हो जाता है लेकिन उसकी स्ट्रेंट घड़े आती है ठीक है यहां पर पेंट में क्या करते हैं थिन वरकेवल करने के लिए solvent को मिला देते हैं जिससे पाना वह पेंट थिन हो जाता है और वरकेवल भी हो जाता है ठीक है तो प्रोसेस क्या होती है इसमें सॉल्वेंट क्या करता है एवोपरेट कर जाता है द्यूरिंग द्राइंग और फिल्म जाता है को and it is a volatile dilutant वल्लब सॉल्वेंट जो होता है एक वालत्र डालडाल स्वेंट है जिसको आप अगर पेंट में नहीं स्करते तक ढॉरिंग द्लींग ट्राइंग एटवेट्स ल्योरिंगle के एव और देसं में गालए स्था क्योंकि व्यादर का एडवर्स एफेक्ट होता है इस पर दूसरा जो है वह है नैप्ता तीसरा इस्पिरेट है चौथा पैट्रों लिया मैं पैट्रॉलियम ही तो चार तरह के सॉल्वेंट हमने देगे इसके वाद जो नेक्स कॉंस्टिट्वेंट का वह है पिग्मेंट पिग्मेंट इंपार्स टैजाइड कलर जो भी कलर चाहिए है पेंट को वह प्रोवाइट करवाता है इट प्रोटेक्ट पेंट फ्रॉम यूवी रेस से प्रोटेक्ट करता है पेंट फिल्म को इंपार्स इंपर्मेविल्टी टू पेंट फिल्म यह इंपर्मेविल्टी भी देता है पेंफ फिर्म को कुछ टाइब के किमेंट है ये क्लर करवाते हैंेता हैं में इस सल्फट क्रोइट करका हैं लिए पौइड़ करिफर अमिलन करवाते हैं अलंड इसके बाद जो मारा नेक्स्ट चौण मेंट है वह है व्हाइड एट च्वार्घ्स करते हैं इत टैंगल वीकल हमने पढ़े थे उनको एस उनकी ट्राइड को मादा यह जो अ当र कॉंडख एंट है अधुर स्कुन ऐस कटियुक्ट थे थे तेज करता है कोण डॉयर के इनके टाइप्स क्या है कुछ टाइप है पहला टाइप लीथार्स दूसरा लेड एसिटेट रेड लेड मेगनीशियम ऑकसाइड कोबाल्ट जिंक लेड क्रोमेट तो यह इसके टाइप है नेक्स कॉंसिट्वेंट जो है पेंट का वो है एडल्ट रेंट यह क्या करता है तू रिड्यूस ओवर्वल कॉस्ट करता है कैसे करता है वेट को कम कर देता है और डीरविल्ट को बढ़ा देता है इसके कुछ टाइप है जिपसम एलकोहल बैरियम सलफेट कैल्सियम कार्बोनेट मैंगनिशियम सलिकेट चाहे नाच्ज वह क्योंस्टिटेट रहे है नैमल इने वैंन जो है एड़ इनेमल इस वार्निस यूज़ा आजे आज़े बिगल इनेमल इस वार्निश दरीका वार्निश्यवचिष्टिश्यश्य दे विगल यूज़ फॉर कोटिंग सर्फेसे सब्जेक्टेट टू हार्ड वियर और वैडियेशन इन टैंपरेचर फॉर आउट्डोर मतलब एकस्टियर के लिए यूज़ करते हैं ऐसी सब्जेट जो की जिन जो सब्जेक्टेट होती है हार्ड वियर के लिए एंड वैडियेशन टैंपरेचर जना इन फॉर सब्जेक्टेट जिन जर्फेस पर वैडियेशन आफ टैंपरेचर काफी होता है और जिन पर प्रेइर होने की चांसें थे है तो वहाँ पर हम क्या करते है इनेयमल का यूज करते है जो गे एक वार्निश है और इसे विखल यूज किया जाता है ठीक है और बभी अर nervous routine के वारे ध्युक्येकी को यह कुछ करते हैं suitable for interior walls distemper interior walls पर करते हैं the amount of water for 1 kg of distemper is 0.6 liter 0.6 liter of water use करते हैं for 1 kg of distemper putty क्या होती है putty is the powdered chalk in linseed oil ठीक है powdered chalk होती है linseed oil में linseed oil हमने पढ़ा था वी कर ले powdered chalk जो होती है अगर linseed oil में डाल दो तो पुटी मिल जाएगी used for filling holes holes को fill करने के लिए हम पुटी का use करते है micro cracks को fill करने के लिए करते है and defacement in wood और wood को भी में जो defacement हो रखा है ठीक है ना cracks वगर आज रखें उसको fill करने के लिए हम वोट का use करते हैं next we have lecture lecture it is a solution of natural or synthetic resin in a in a volatile solvent it is obtained by dissolving resin and film forming nitrocellulase or shellac in a solvent यह बनता कैसे है dissolving resin and film forming nitrocellulose को nitrocellulose और shellac को जब हम solvent में मिलाते हैं तो हमको क्या मिलता है resin को आप क्या करते हो oil में या फिर alcohol में या फिर turpentine में आप डालते हो तो आपको varnish मिलता है homogeneous mixture मिलता है जिसको varnish पूला जाता है तो oil varnish में पहला टाइप resin होता है solvent linseed oil होता है interior plus exterior दोनों के यूज़ करते है most durable varnish है ठीक है spirit varnish क्या है spirit varnish में resin जो होता है वो लैक और shellac होता है solvent क्या होता है spirit होता है okay asphalt varnish में क्या होता है asphalt varnish में resin जो होता है वो hard asphalt in linseed oil use होता है ठीक है solvent क्या होता है turpentine और petroleum spirit turpentine और petroleum spirit spirit अब यह जो हमारा अब यह जो asphalt varnish ता इसका यूज़ हम कहां करते हैं कि ऐसी शॉप में जहां पर fabrication होता है स्टील वर्क्स का स्टील वर्क्स का यहां फैब्रीकेशन होता है वहां पर हम asphalt varnish का यूज़ करते हैं next we have flat varnish flat varnish क्या है wax metallic show finely divided silica when added with varnish produces dull appearance इसी को flat varnish बोलते है water based acrylic varnish है ठीक है protection of indoor painted surface doors cabinet and woodwork protection of indoor painted surface doors cabinet and woodwork के लिए इसका यूज़ होता है next water varnish water varnish is shellac dissolved in hot water ammonia borax soda varnishing maps और pictures के लिए यूज़ होता है यह important है कि maps और pictures की varnishing के लिए कौन सा यूज़ होता है water varnish होता है यह बनता कैसे shellac dissolved in hot water plus ammonia borax soda ठीक है next we have spar varnish spar varnish used for spars and other parts of ship ship के other parts के लिए use होता है ठीक है spar varnish हम कुछ तरह के paints देखेंगे miscellaneous paints देखेंगे और उनकी properties देखेंगे पहला है asphalt paint asphalt paint asphalt paint क्या करता है asphalt paint जो करता है वह fireproof paint होता है asphalt paint ठीक है next we have aluminium paint aluminium highly heat resistant paint है आप से question पूछ सकते ही fireproof paint कौन सा है तो fireproof paint मैंने आपको बता है fireproof paint आपका होता है asphalt paint ठीक है aluminium paint आप क्या होता है highly heat resistant होता है it is resistant to corrosion actions also aluminium powder held in suspension of varnish इसमें aluminium paint में होता है aluminium powder को क्या करते हो आप suspension रखते हो in varnish तो आपको क्या मलता है aluminium paint मिल जाता है next we have bituminous paint bituminous paint is alkali resistant alkali asphalt bitumen dissolved in mineral spirit और naphtha तो इस तरीके से आपको bituminous paint मिल जाता है next we have bronze paint bronze paint is highly highly reflective question आसकते है कि highly reflective paint कौन सा है तो bronze paint है इसमें यह बनता कैसे aluminium and copper powder in vehicle like nitro cellulose lacquer क्या करते हैं कि aluminium copper powder को हम in vehicle nitro cellulose lacquer acts as a vehicle इसमें हम क्या करते हैं aluminium copper powder को डाल देते हैं तो bronze paint मिल जाता है next we have cellulose paint and lacquers it is resistant to adverse weather conditions adverse weather conditions के लिए हम कौन सा यूज करते है cellulose paint और lacquers cellulose amyl acetate substitute और nitro cotton dissolved in petroleum तो इस तरीके से यह बनता है duco paints are cellulose paint यह याद रखना है duco paint जो होते है cellulose paint होते है next we have casein paint casein paint is used over new plaster surfaces walls and ceilings casein is mixed with base like whitened and lithophone casein is mixed with base like whitened and lithophone okay next we have cement paint it is used to decorate exterior surfaces exterior surface को decorate करने के लिए cement paint का यूज करते है main ingredients of the paint are white portland cement lime and other pigments white portland cement का यूज होता है lime का और other pigments का यूज करके हम cement paint को बनाते है कुछ defects है हम देखेंगे पहला defect है flaking flaking में क्या होता है detachment or paint film paint film क्या होती है निकल जाती है surface से है ऐसा किस कान से होता है कि पेंट फिल्म के detachment को हम क्या बोलते है flaking बोलते है इसके बाद आपका है चॉकिंग चॉकिंग क्यों होती है it is a paint film becomes powder paint film क्या होता है powder के form में convert हो जाता है होता है क्यों due to insufficient oil in primer insufficient oil in primer के कान क्या होता है चॉकिंग हो जाती है next we have cracking cracking is the formation of cracks throughout the entire paint due to inadequate surface preparation and sinkage inadequate preparation of surface and sinkage के कान क्या होता है crack में हो जाती है होता कैस्ट में formation of cracks हो जाते है throughout the entire surface of the paint next we have wrinkling and crawling when thick layer of paint is applied जब thick layer of paint की तो wrinkling crawling मिलती है oil in the paint more than required causes क्या करते हो oil ज्यादा डाल देते हो paint में more than the required जितनी requirement हो उससे ज्यादा डाल दो के तो क्या होगा wrinkling and crawling हो जाएगी blistering blistering is the swelling of paint film formation of bubble-like shape bubble-like shape आपको मिल जाते है फूले फूले आप paint film देखते हो गरों में वह क्या होती है blistering होती है होता है क्यों है occurs when the water vapor gets trapped under the paint मतलब water vapor जब trap हो जाता है localized loss of cohesion addition between one or more coating one or more coating के बीच में क्या होता है addition जो है proper नहीं रहता है इस कांट से क्या होता है blistering होती है next जो defect है blooming blooming क्या होता है dull patches होते है flashing क्या होता है certain glossy patches आप देखते होगे fading क्या होता है gradual loss of color दीर दीर लॉस होने लगता है color में running and sagging क्या होता है when surface to be painted is very smooth जिसको आपको paint करना वो very smooth है and paint flows back or towards the unpainted area जब बहुत ज्यादा very smooth paint हो जाता है तो उसके क्या होता है आप जब आप paint करते हो तो क्या होता है वो इधर उतर भागता है ठीक है ना unpainted area next we have greening greening क्या होता है imperfect opacity of paint film poor workmanship is the main cause मतलब की perfect opacity नहीं होती है तो appearance खड़ा हो जाती है wall की ठीक है किस कार्ण से होता है mainly workmanship के कार्ण से होता है ठीक है कुछ और points है extra points paint के बारे में हम देखेंगे snow sem is the one of the patent form of waterproof cement paints snow sem जो है एक तरीके का waterproof cement resin क्या होते है organic subsistences होते है in soluble in water होते है polar solvent होते है soluble in spirit alcohol oil इन सब में क्या होते है जो की non polar solvent है इन में क्या होते है यह soluble होते है adding extenders in paint increases it increases its PVC PVC मतलब pigment volume concentration को क्या करता है increase कर देता है adding extenders extenders को increase करने पर extenders are mostly of mineral origin and are also known as fillers यहने fillers भी बोला जाता है example of extenders are china के लिए mica और gypsum china के लिए mica और gypsum क्या है example of extenders है full form of PVC and with respect to paint this pigment value concentration ठीक है यह पीवी वॉल्यूम हो गए है हाँ पर पिगमेंट वॉल्यूम कंसेंट्रेशन पीवी-सी एन ठीक है ओक है next we have French polish French polish क्या होती है it is a spirit varnish prepared by dissolving resin in methylated spirit जबकि dissolve करते हैं resin in methylated spirit तर्मने को French polish मिलती है use as a hardwood subsistence to hide grain defect grain defect को क्या करने के लिए छुपाने के लिए हम क्या करते हैं French polish के use करते हैं hardwood surface पे फिर wax polish है wax polish क्या होती है wax polish जो होती है prepared by dissolving bees was in turpentine bees की जो सहत उसको turpentine में resolve करने पर अपने को wax polish मिलती है highlighting the grain over the wooden surfaces you guys signing के लिए होती है ठीक है ना wooden surfaces इस पर grains को highlight करने के लिए होती है ठीक है कि अग्यों कि अग्यों कि अग्यों हमारा यह topic नहीं पर खताम होता है next topic हम लाइम लेखेंगे कि अग्यों अग्यों